chacha chaudhary aur veh mota aadmi. एक दिन साबू चाय पीते पीते chacha chaudhary से बोला,
चाचा जी, लगता है आप कुछ सोच रहे हैं।
साबू, तेरी चाची ने मेरी ड्यूटी लगा रखी है कि उसके नाश्ते के लिए हर रोज ताजे आम तोड़ कर लाऊं। सोचता हूं आज मैं जाऊं या तुझे भेजूं।
चाचा जी, आप ही जाइए, अगर मैं गया तो कई आम मेरे पैरों तले कुचले जाएंगे।
ये सुनकर chacha chaudhary रॉकेट को लिए वहां से चल देते हैं। तू ठीक कहता है साबू, तेरे जाने से इतने आम आएंगे नहीं जितने बर्बाद होंगे। मैं ही जाता हूं। थोड़ी दूरी पर डाकू गोबर सिंह, इस मोटे के साथ जरा दिल लगी की जाए। ये सोचकर गोबर सिंह उस मोटे आदमी को आवाज लगाता है, हे मोटे, इधर आ। अभी आया गोबर सिंह जी। जैसे ही वो मोटा आदमी गोबर सिंह के पास पहुंचता है तो गोबर सिंह चिल्ला उठता है, उई! आप चीख क्यों रहे हैं? कमबख्त, तू मेरे पांव पर खड़ा है। हैं? और वो मोटा आदमी दो कदम पीछे हट जाता है। मेरा पांव कुचल कर रख दिया। आ! तभी गोबर सिंह के दिमाग में एक योजना आती है। एक आइडिया आया। chacha chaudhary रोज आम लेने आता है। आज जब वो आम इकट्ठे कर रहा हो तो अचानक ये मोटा ऊपर से उस पर गिर पड़े तो chacha chaudhary का कचूमर निकल जाएगा। तभी गोबर सिंह को chacha chaudhary आता दिखाई देता है। मोटे, वो chacha chaudhary आ रहा है, तू पेड़ पर चढ़ जा। जब वो आम इकट्ठे कर रहा हो तो उस पर गिर पड़ना, समझे? गोबर सिंह के बताए अनुसार वो मोटा आदमी पेड़ पर चढ़कर एक डाल पर बैठ जाता है। चाचा जी आइए, यहाँ बहुत सारे पके आम गिरे पड़े हैं। तभी वह मोटा आदमी जिस डाल पर बैठा होता है वो उसके वजन से टूट जाती है और वो सीधा नीचे गोबर सिंह के ऊपर गिरता है। आह, मोटे, तूने मेरा कचूमर निकाल दिया है।